तो आइए आज की class में स्टार्ट करते हैं हम लोग पाठ तीन संस्कृत का, जिसका नाम है अलस कथा, जिसका अर्थ होता है आलसियों की कथा। आज हमारा ये भाग तीन है। जैसा कि भाग वन में हम लोगों ने पूरे पाठ को पढ़ा एक एक लाइन, भाग दो में कल के class में हम लोगों ने पढ़ा था इसके मौखिक प्रश्न उत्तर को, और आज के class में हम लोग कंप्लीट करेंगे इसके लिखित प्रश्न उत्तर को। टोटल लिखित प्रश्न उत्तर में छह प्रश्न दिए गए हैं, तो एक एक करके सभी प्रश्नों को समझेंगे और उसे नोट भी करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन।
एक।
हमारा पहला प्रश्न है कि रिक्त स्थानानि पूरयत, रिक्त स्थानों को पूरा करें या रिक्त स्थानों को भरे। यानी कि आपको इसमें टोटल सात प्रश्न दिए गए हैं और सातों प्रश्नों में आपको खाली स्थान दे दिया गया है, जिसमें से किताब से खोज करके उस लाइन को पूरा करना है। ये जितने भी लाइन दिए गए हैं सभी किताब के अंदर के हैं, तो किताब का लाइन आपको याद होना चाहिए और बीच में कौन सा शब्द या लास्ट में कौन सा शब्द है जहां पे डॉट डॉट लिखा गया है, उसे आपको क्या करना है, भरना है। लिखा है क में स्थिति ही डॉट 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 धावंती जंतवः। तो ये लाइन आपको याद होना चाहिए कि कहाँ पे है और इसमें क्या होगा। तो आप लोग देखेंगे किताब का पेज नंबर सत्रह, तो पेज नंबर सत्रह का दूसरा जो श्लोक दिया है, तो दूसरे श्लोक में आप देखेंगे लिखा हुआ है स्थिति सौकर्य मूला ही सर्वेषाम अपि सनहते सजाति नाम सुखम दृष्टवा के न धावंती जंतव। दूसरा श्लोक देखेंगे, उसी श्लोक को आपको पूरा करना है। तो किताब में तो आपका दिया है स्थिति, क्या दिया है, स्थिति, और लास्ट में दिया है धावंती जंतव। तो इसके बीच में जितने भी शब्द हैं, इसके बीच में जितने भी शब्द हैं, सारे शब्दों को आपको लिखना है। तो आप किताब में देख सकते हैं पेज नंबर सत्रह का दूसरा श्लोक, और मैंने बगल में इसका आंसर लिख दिया है, सौकर्य मूला ही सर्वेषाम अपि सनहते सजाति नाम सुखम दृष्टवा के न। इतना आपको इसमें क्या करना है, भरना है। ठीक है। अब हमारा ख नंबर प्रश्न है निर्गति नाम डॉट डॉट वहनीना। तो आप लोग देख सकते हैं फिर से पेज नंबर सत्रह पर ही पहला श्लोक। तो आप लोग देखिए लिखा हुआ है निर्गति नाम, और लास्ट में उसमें वहनीना है, बीच में है च सर्वेषाम अलसः प्रथमो मतः किंचीन क्षमते कर्तुम जाठना अपि। तो इतना मतलब इस श्लोक को भी आपको पूरा पूरा इसमें क्या करना है, भरना है। जितना दिया है अब उसको नहीं, ये नहीं कि पूरा श्लोक शुरू से अंत तक नहीं, जो दिया है उसको छोड़ करके बाकी जो नहीं दिया है उसको आपको इसमें क्या करना है, भरना है। ग नंबर है कपट अलसा अपि ग्रहणति इत्यस्माकम। कपट आलसी भी ग्रहण करते थे। क्या ग्रहण करते थे? तो भोजन और वस्त्र वो भी क्या करने लगे, मंत्री से ग्रहण करने लगे। तो यहाँ पे भोजन के लिए यहाँ पे एक शब्द का प्रयोग है संस्कृत में, प्रमादः। क्या है? प्रमादः। जब किताब में आप खोजेंगे ये लाइन तो आपको इत्यस्माकम के बाद क्या मिलेगा? प्रमादः मिलेगा। तो इसमें आपको भर देना है प्रमादः। घ नंबर है विद्यापति ही लोकप्रिय डॉट डॉट आसी। तो विद्यापति लोकप्रिय क्या थे? मैथिली कवि थे। क्या थे? तो मैथिली कवि इसमें भर देंगे। क्या भरेंगे? मैथिली कवि। अंग नंबर है नीतिकारा आलस्यम डॉट डॉट मन्यन्ते। आप लोग पेज नंबर सत्रह का जो ऊपर का हेडिंग दिया है उसका लास्ट लाइन देखिए, लिखा हुआ है कि नीतिकारा आलस्यम रिपु रूपम मन्यते, कि नीतिकार जो है आलस को अपना सबसे बड़ा शत्रु मानते हैं। तो इसमें रिपु रूपम क्या भर देंगे? रिपु रूपम। चौ नंबर है आसित मिथिलाया डॉट डॉट नाम मंत्री। तो ये भी आप पेज नंबर सत्रह का सबसे पहला लाइन कहानी जहां से स्टार्ट हो रहा है उसको आप लोग किताब में देखेंगे तो लिखा है आसित मिथिलायाम वीरेश्वरो नाम मंत्री। तो कौन सा नाम इसमें होगा? वीरेश्वरो या वीरेश्वर आप भर सकते हैं इसमें, ठीक है ना। तो सब किताब में ही है, किताब जिसके पास नहीं होगा तो वो अपना समझेंगे। और छह नंबर है पश्च दल अलसानाम सुखम दृष्ट्वा धूर्ता अपि कृत्रिम आलस्यम दृशित्वा डॉट डॉट गृह्णन्ति। आलसियों के सुख को देखकर धूर्त भी कृत्रिम आलसी बनकर क्या ग्रहण करने लगे जी? तो इसमें भर देंगे भोज्य। क्या भर देंगे? भोज्य, मतलब भोजन ग्रहण करने लगे। तो ऐसे आपको किताब में सब लाइन मिल जाएगा खोजेंगे तो, और उसमें से आपको क्या करना है, भर लेना है। चलिए अब चलते हैं हम लोग दूसरे प्रश्न पे। हमारा दूसरा प्रश्न है एक पदेन उत्तरतः। एक पदेन उत्तरतः, एक पद में उत्तर दें। कितने पद में उत्तर देना है? एक पद में उत्तर देना है। एक पद का अर्थ हुआ कि मात्र एक शब्द में ही उत्तर देना है, ज्यादा आपको बड़ा नहीं करना है। जैसे पहला प्रश्न है अलसः कथायाः कथाकार कह, अलस कथा के कथाकार कौन है? किसने लिखा है जिस पाठ को? तो लिखेंगे मैथिली कोकिल विद्यापति, या चाहे डायरेक्ट विद्यापति भी लिख सकते हैं। उनको मैथिली कोकिल भी कहा जाता है, मतलब मिथिला का कोयल, मिथिला का कोयल। ख नंबर है वीरेश्वरो नाम मंत्री कुत्र आसित। वीरेश्वर नाम का जो मंत्री थे वो कहाँ के थे? तो मिथिलायाम, यानी मिथिला के मंत्री थे, ठीक है ना। तीसरा प्रश्न है केसाम इष्ट लाभम कृत्वा तुंद प्रमिर्जा वर्तुली बभुव। किसके लाभ को देखकर और लोग भी उस वेश को धारण कर लिए? तो किसके लाभ को देखकर जी? आलसी व्यक्तियों के लाभ को देखकर जो और भी लोग थे जो आलसी नहीं थे, वे लोग भी आलसी का रूप क्या कर लिए? धारण कर लिए। तो लिखेंगे अलस पुरुषाणाम, अलस पुरुषाणाम, आलसी पुरुषों को देखकर। घ नंबर है के कृत्रिम कस्य दर्शयित्वा भोजनम गृह्णन्ति। कौन कृत्रिम रूप से, मतलब बनावटी रूप से, बनावटी रूप से आलसी दिखाकर भोजन ग्रहण करने लगे? तो क्या लिखेंगे? धूर्ता। क्या लिखेंगे? धूर्ता। धूर्त मतलब, धूर्त मतलब बनावटी आलसी या ठग बोलते हैं उसको। और अंतिम है इसका तत्रैव कति पुरुष सुप्ता, वहां पर कितने पुरुष सोए रह गए? जब घर में आग लगी तो कितने पुरुष सोए हुए थे जी? तो लिखेंगे चत्वारह। चत्वारह मतलब चार होता है। आगे समझ में? तो ये हमारा हो गया दूसरा प्रश्न जो एक पद में देना था। अब हमारा तीसरा प्रश्न जो एक पद नहीं बल्कि पूर्ण वाक्य में उत्तर देना है। तो प्रश्न है कि पूर्ण वाक्येन उत्तराणि दत्त, पूर्ण वाक्य में उत्तर दीजिए। आपको जो उत्तर देना है कैसे देना है? पूर्ण वाक्य में। पूर्ण वाक्य का अर्थ देखिए अंतर कुछ नहीं है, एक पद हो चाहे पूर्ण वाक्य हो, बात लगभग सेम ही होता है। पूर्ण वाक्य में क्या करना है कि जहां पे प्रश्न पूछ रहा है वहीं पे चेंज करना है, बाकी सबको उसी तरह लिख देना होता है। इसमें ये नहीं कि हिंदी चाहे और सब्जेक्ट की तरह लंबा लंबा आंसर दिया जाता है, जितना बड़ा प्रश्न उतना ही बड़ा उत्तर भी देना है। बस जहां पे प्रश्न पूछ रहा है, जैसे कह, कह मतलब कौन, किम मतलब क्या, ऐसे शब्द को चेंज करके जो आपका आंसर है उसको वहां पे लिख दीजिए, बाकी खत्म हो गया। जैसे कि पहला प्रश्न है, समझिएगा ध्यान से किताब में, मिथिलायाम कह मंत्री आसित, मिथिला का मंत्री कौन था? तो आपको तो पता है कि मिथिला का मंत्री कौन था, वीरेश्वर था। अब आपको करना क्या है कि यहाँ पे देखना है कि प्रश्न कहाँ पूछा जा रहा है। तो प्रश्न पूछा जा रहा है कह, प्रश्न क्या है इसमें, कह। कह मतलब कौन, कह मतलब कौन। तो यहाँ पर आप कहेंगे मिथिलायाम, तो मिथिलायाम का मिथिलायाम। अब कह नहीं लिखेंगे, कह प्रश्न है उसको हटा देंगे। अब कह को हटा के वहां पे लिख देंगे वीरेश्वर। क्या लिख देंगे? वीरेश्वर। कि कौन, तो वीरेश्वर। तो मिथिलायाम वीरेश्वर, और उसके बाद जितना शब्द है सबको लिख देंगे मंत्री आसित। तो आपका हो गया मिथिलायाम वीरेश्वरो नाम मंत्री आसित। मिथिला का, मिथिला के वीरेश्वर नाम का मंत्री था, यानी कि जो मिथिला का मंत्री था वो कौन था? वीरेश्वर था। आ रहा है समझ में बात ना? तो केवल आपने कह को हटाया, वहां पे लिख दिया वीरेश्वर। क्या लिख दिया? अब बाकी जैसे है शुरू में लास्ट में सबको उसी तरह उतार देना। और एक और चीज का ध्यान देना है कि आपको क्वेश्चन मार्क मत लगा दिया, नहीं कि पूरा पूरा उतारना है तो क्वेश्चन मार्क भी उतार दीजिएगा, क्योंकि प्रश्न नहीं पूछा जा रहा है, अब आप उसका क्या दे रहे हैं आंसर, तो आपको पूर्ण विराम देना है। क्या देना है? पूर्ण विराम देना है।
सर बीचवा में लिखा हुआ है तो।